नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य वजाहत मिर्जा, इनके नाम से 25 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए दिलीप खोड़े नामक व्यक्ति को एंटी करप्शन ब्यूरो nagpur ने रवि भवन nagpur से अरेस्ट किया है। इनके साथ एक और साथी थे जिनका नाम शेखर भोयर बताया जा रहा है, बताया जा रहा है। इन्हें भी एंटी करप्शन ब्यूरो ने अरेस्ट किया है। दोस्तों, ऐसे मामलों में अक्सर ये देखा जाता है कि सामने वाला व्यक्ति अपना पल्ला झाड़ लेते हैं, लेकिन इस विषय में हमारी बातचीत विधायक मिर्ज़ा से हुई और मिर्ज़ा क्या कहते हैं पहले वो सुनते हैं।
अ, सर एक्चुअली ये पूछना था कि दिलीप खोड़े जिसने एंटी करप्शन ब्यूरो ने जिसे अरेस्ट किया, उनके एक साथी फरार है जैसा कि बताया जा रहा है।
हाँ हाँ जी जी जी।
तो सर दिलीप खोड़े की आपसे नज़दीकी बताई जा रही है, रिश्ते आपके साथ जोड़े जा रहे हैं।
नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं साहब, बिल्कुल गलत बात है। दिलीप खोड़े को मैं जानता भी नहीं। हाँ, ये जो दूसरे शेखर भोयर है, ये पॉलिटिकल आदमी है, इनसे बातचीत होते रहती थी।
जी।
आ, ये इन्होंने चुनाव लड़ा था अमरावती से, वहाँ पर शिक्षक मतदार संघ का दो साल पहले।
जी।
तो ये पॉलिटिकल आदमी, इनसे मुलाकात होती रहती थी, लेकिन दिलीप खोड़े साहब से कभी मेरी नहीं, कभी ना फोन कॉल, ना चैटिंग, ना कुछ, ना कभी, बिल्कुल भी नहीं।
सर आपके नाम से उस दिन रूम बुक था रवि भवन में।
और रवि भवन में ना, मैं ना, मेरे बच्चे यहाँ पढ़ने के लिए है nagpur में, और मैं क्या करता हूँ, मेरे बॉडीगार्ड जब रुकना रहा, मैं तो मेरे घर पे रुकता हूँ, मेरा घर है nagpur में, मेरे बच्चे पढ़ने के लिए है।
ओके। जी।
मेरे जब बॉडीगार्ड और मेरा ड्राइवर कभी-कभी रुकता है तो वो रुके थे।
Okay. Actually sir, actually matter ये हुआ कि सेम डे आप भी वहाँ गए थे।
नहीं नहीं नहीं, अब मैं नहीं गया भाई वहाँ पर।
आप नहीं गए थे? ऐसी खबरें आई कि आप भी वहाँ गए, आपके जाने के कुछ घंटों के बाद में एक घटना हुई।
नहीं, नहीं, नहीं ब्रदर, नहीं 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 ब्रदर, नहीं ब्रदर, बिल्कुल नहीं साहब।
जी।
ये कुछ ना बिल्कुल मेरे खिलाफ बड़ी साजिश है, मेरा ये करने की कोशिश हो रही है बिल्कुल। मैं हेलो जी।
ओके, ओके, जी।
दोस्तों, इसके पीछे की पूरी कहानी मैं आपको संक्षिप्त में बताना चाहता हूँ कि इस मामले की शिकायतकर्ता एक आरटीओ अधिकारी है। इस आरटीओ अधिकारी के ऊपर उसी विभाग की एक महिला ने शोषण का आरोप लगाया था, जिसको लेकर के बताया जाता है, सूत्र बताते हैं कि विधायक मिर्ज़ा ने विधान परिषद में इस मुद्दे को उठाया था। अब दिलीप खोड़े और शेखर भोयर ये दोनों ने आकर के उस आरटीओ अधिकारी से बातचीत की और उनको ये विश्वास दिलाया कि हम विधायक मिर्ज़ा के करीबी हैं और अगर आप सेटलमेंट करते हैं तो इस मैटर को छोड़ दिया जाएगा। ये सारी जानकारी सूत्रों से हम तक मिली है। अब ये डील होती, पहले शुरुआत होती एक करोड़ रुपए से, लेकिन नेगोशिएशन होते होते ये डील 25 लाख रुपए में तय होती है और रवि भवन में इस कारनामे को अंजाम देना तय होता है। लेकिन एंटी करप्शन ब्यूरो nagpur ने उसको अरेस्ट कर लिया। दिलीप खोड़े और शेखर भोयर जो फरार हो चुके थे, लेकिन उसे भी अरेस्ट कर लिया गया है। अब ये सवाल ये उठता है कि आखिर मिर्ज़ा जो विधायक है, विधान परिषद के सदस्य है, उनके नाम से यहाँ पे रवि भवन में कॉटेज क्यों बुक था? क्या मिर्ज़ा nagpur में भी रहते हैं? क्या मिर्ज़ा के nagpur में घर हैं? और यदि घर हैं तो फिर कॉटेज बुक करने की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो क्या कॉटेज इसलिए बुक किया गया था कि इस तरीके के काम किया जा सके? क्या ये इससे पहले भी ऐसे कोई और काम थे जो किया गया होगा, लेकिन ये पहला ऐसा काम है जो पकड़ में आ गया एंटी करप्शन के? तमाम सवाल बने हुए हैं, हर जानकारी आप तक हम लेकर आते रहेंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।